हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स काफ़ी थिक हैं और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ बारीक सीधी खड़ी रेखाएं कुछ इस तरह की रेखाएं भी नजर आएंगी। ऐसी रेखाओं का होना काफ़ी अच्छा माना जाता है। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का रहता है, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। फिंगर्स काफ़ी थिक हैं, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं फिंगर्स की थिकनेस को, जो दर्शाती है बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को भी। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी तर्जनी उंगली अच्छी थिकनेस में होने के साथ साथ काफ़ी अच्छी लंबाई में भी नज़र आ रही है। इस तरह की स्ट्रॉन्ग जुपिटर फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज बहुत अच्छी रहेंगी। ऐसे व्यक्ति नॉलेजेबल होते हैं और स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज के साथ साथ ऐसा व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड भी होता है। दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर नज़र आ रही है। इस तरह की शनि फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी मेहनती नेचर का होगा, एक डिसिप्लिन पर्सनालिटी, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में ऐसे व्यक्ति जरूर कामयाब होते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप देख पाएंगे सूर्य फिंगर यहाँ पर भले ही हमें इनकी तर्जनी के मुकाबले थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन हाई सेट सूर्य फिंगर है इनके हाथ में और अच्छी लेंथ में है, जिस वजह से क्रिएटिविटी का लेवल अच्छा रहता है। ऐसे व्यक्ति सोसाइटी में एक अच्छी पहचान बना पाने में भी कामयाब रहते हैं। अगर मरकरी फिंगर की बात की जाए तो यह फिंगर हमें लो सेट नजर आ रही है, जिस वजह से यह हमें थोड़ी शॉर्ट लग रही है, लेकिन फिंगर की लेंथ ज्यादा कम नहीं है। यह फिंगर थोड़ी लो सेट होने की वजह से हमें इस तरह से नजर आ रही है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। अगर हम यहां से फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह की एक फिंगर एक, एक लाइन बनती हुई आपको फिंगर के नीचे नजर आएगी। और इस तरह की रेखा का बनना जो बिल्कुल नीचे की तरफ डिक्लाइनिंग है, इंडिकेट करता है कि नेटिव की यह फिंगर काफी लो सेट है, जिस वजह से थोड़ी शाई टाइप की नेचर, थोड़ी हेजिटेशन वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की रह सकती है। ओवरऑल कम्युनिकेशन स्किल्स में कुछ ज़्यादा नेगेटिव प्रभाव इसका नहीं होगा, क्योंकि यह फिंगर लेंथ में ठीक है, लंबाई में इसका टॉप फैलेंज काफ़ी अच्छी लेंथ में नजर आ रहा है, जिस वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे देखे जा सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे फिंगर्स के बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं है, फिंगर्स आपस में बिल्कुल सटी हुई आपको नजर आएंगी, जो बहुत ही पॉजिटिव चिन्ह होता है। इस तरह की फिंगर्स का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मनी मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी रहेगी। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से खर्च करना है और किस तरह से इन्वेस्ट करना है, इन चीज़ों में भी काफ़ी एक्सपर्ट हो जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके गुरु पर्वत की, जो तर्जनी उंगली के नीचे का एरिया होता है। यह इतना एरिया जिसको मैं अभी सर्कल कर रहा हूं, यह गुरु पर्वत कहलाता है। और जिन लोगों का यह माउंट उठा हुआ हो, ऐसे व्यक्ति काफी नॉलेजेबल होते हैं, काफी आध्यात्मिक और स्पिरिचुअल होते हैं। यहाँ पर आपको कुछ आड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। इस तरह की लाइंस को सिंपैथी लाइंस कहा जाता है। ऐसे व्यक्ति सिंपैथेटिक स्वभाव के भी आपको देखने को मिलेंगे। और खास तौर पर यह जो ऊपर वाली रेखा है, इसको गुरु वलय कहा जाता है। यह पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है, लेकिन इस तरह का आंशिक गुरु वलय बनना भी काफी पॉजिटिव होता है। इस तरह का गुरु वलय भले ही नेटिव को थोड़ी वैराग्य की भावना देता है, लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की रुचि अध्यात्म की तरफ भी काफी अधिक देखने को मिल सकती है। आप देख पाएंगे काफी अच्छी प्रोग्रेस लाइन इनके हाथ में मौजूद है। यह रेखा जिसको हम तरक्की की रेखा के नाम से जानते हैं, यह रेखा जीवन रेखा से या मस्तिष्क रेखा से निकलकर अगर गुरु पर्वत में ऊपर की तरफ चलती हुई आपको नजर आए तो इसे बहुत ही पॉजिटिव लाइन के तौर पर देखा जा सकता है। इस तरह की रेखा को प्रोग्रेस लाइन कहते हैं और जिनकी हथेली में यह रेखा मौजूद होती है, ऐसा व्यक्ति अपनी मेहनत के बलबूते पर काफी अच्छी तरक्की कर पाने में भी कामयाब जरूर होता है। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो शनि का माउंट हल्का सा दबता हुआ आपको नजर आएगा और एक लंबी और स्पष्ट शनि रेखा का अभाव भी हमें यहाँ पे नजर आ रहा है। इस माउंट का दबना जीवन में संघर्ष को बढ़ाता है। जिन लोगों का शनि पर्वत दब रहा हो, ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी काम करना पड़ सकता है।
आपको बताना चाहूँगा, शनि रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ में स्पष्ट हो तो उस व्यक्ति के जीवन में काफी कंफर्ट रहते हैं। शनि रेखा, इस रेखा को कहा जाता है जो यहाँ से शुरू होती है और इस तरह से बिना रुके और बिना टूटे यहाँ तक पहुँच जाए, यानी यह जो एरिया होता है यह शनि का पर्वत होता है। अगर किसी के हाथ में ऐसी लंबी और स्पष्ट रेखा हो तो ऐसे व्यक्ति का जीवन बहुत ही कंफर्टेबल रहता है। और अगर यह रेखा ब्रोकन हो तो जीवन में उतार चढ़ाव भी देखने को मिलते हैं। आप देख सकते हैं इनकी हथेली में शनि रेखा की कमेंसमेंट काफी अच्छी है, नीचे से यह रेखा शुरू होकर आपको लगभग यहाँ तक नजर आएगी। उसके बाद बहुत बारीक ब्रांचेस के रूप में यह रेखा आपको इस तरह से आगे बढ़ती हुई नजर आएगी। इस तरह के बीच-बीच में जो गैप बन रहे हैं, जो ब्रांचेस बन रही हैं, इसकी वजह से जीवन में उतार चढ़ाव बने रहते हैं। लेकिन अच्छी बात क्या है इनके हाथ में, एक तो यह रेखा इनकी मस्तिष्क रेखा के ऊपर काफी स्पष्ट है। यहाँ से इस रेखा का काफी स्ट्रांग होकर चलना दर्शाता है कि नेटिव 36 की एज के बाद काफी अच्छी तरक्की पाने में भी कामयाब जरूर होगा। अगर हम इनके सूर्य माउंट यानी इस जो हमारी अनामिका उंगली रहती है इसके नीचे के एरिया को देखें तो आपको यह माउंट हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा। यह एरिया हल्का सा डिप्रेस्ड है, लेकिन यहाँ पर काफी अच्छा फिश का चिन्ह भी बन रहा है। इस माउंट का दबना यश को कम करता है। ऐसा व्यक्ति जिसका सूर्य पर्वत अंदर की तरफ दबा हुआ आपको नजर आए, ऐसे व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर लें, जितनी भी दूसरों की हेल्प कर लें, बदले में कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता ऐसे नेटिव को। लेकिन अगर यहाँ पर कोई भी पॉजिटिव चिन्ह हो तो स्थितियां बदलती हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ इस तरह की रेखाओं के माध्यम से बनने वाला एक फिश नुमा चिन्ह नजर आएगा। और ऐसा चिन्ह अगर सूर्य पर्वत पर हो तो ऐसे नेटिव अपनी किसी खूबी की वजह से, अपनी किसी क्रिएटिविटी की वजह से समाज में काफी अच्छा मान सम्मान पाते हैं, काफी अच्छा नेम एंड फेम 40 वर्ष की एज के बाद ऐसे व्यक्ति को जीवन में मिलता है। मरकरी माउंट की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख पाएंगे मरकरी माउंट भले ही यहाँ से लो सेट है, लेकिन काफी उभरा हुआ यह पर्वत आपको नजर आएगा। और इस माउंट के ऊपर ऐसी खड़ी रेखाएं भी बिल्कुल क्लियरली विजिबल हैं। ऐसी रेखाओं का यहाँ पर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी हीलिंग कैपेबिलिटीज रहेंगी। ऐसे व्यक्ति अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के माध्यम से लोगों की मदद कर सकते हैं। काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेंगी। अगर हम बात करें इनकी हार्ट लाइन की तो आप यहाँ पर देख पाएंगे हार्ट लाइन काफी अच्छी नजर आ रही है। सीधा इनके गुरु पर्वत तक पहुँचती हुई इनकी हृदय रेखा आपको इस तरह से नजर आएगी। यह रेखा बिल्कुल स्ट्रेट है और लगभग इस एरिया तक पहुँचती हुई, और यह जो गुरु का एरिया रहता है यह अध्यात्म का एरिया है। अगर किसी की हार्ट लाइन इस तरह से यहाँ तक पहुँच जाए तो ऐसे व्यक्ति आदर्शवादी होते हैं और परंपराओं को मानने वाले और दिल के बहुत अच्छे होते हैं। हार्ट लाइन में कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन यहाँ पर आकर आपको कुछ चेन्ड स्ट्रक्चर बनता हुआ नजर आएगा जो लगभग 50 की एज के बाद थोड़ी वीकनेस इंडिकेट कर रहा है, क्योंकि आप देख पाएंगे कुछ इस तरह के छोटे-छोटे आइलैंड्स जैसे चिन्ह आपको इनकी हृदय रेखा के अंत में आकर बनते हुए नजर आएंगे, जिस वजह से नेटिव को 50 प्लस की एज में चलकर ब्लड प्रेशर, थायराइड जैसी दिक्कतें आ सकती हैं। ऐसे व्यक्ति को अपनी हार्ट की हेल्थ का ध्यान अधिक रखने की जरूरत ओल्ड एज में पड़ सकती है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप देख पाएंगे माइंड लाइन कुछ इस तरह से नीचे की तरफ झुकती हुई नजर आ रही है। इस तरह की मस्तिष्क रेखा का होना ओवर थिंकिंग को इंडिकेट करता है। साथ ही साथ यहाँ पर एक फोर्क का चिन्ह बनता हुआ, इस तरह का जो चिन्ह है अगर माइंड लाइन के अंत में बन रहा हो तो ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी राइटिंग एबिलिटी हो सकती है। ऐसा व्यक्ति काफी अच्छा आर्टिस्ट हो सकता है। अगर ऐसा नेटिव अपनी ओवर थिंकिंग को, अपनी ओवर इमेजिनेशन को चैनलाइज कर ले तो बहुत अच्छा आर्टिस्ट या राइटर बन सकता है। अदरवाइज इस तरह की झुकी हुई मस्तिष्क रेखा होने की वजह से नेटिव को थोड़ा तनाव और स्ट्रेस का सामना भी अपने जीवन में करना पड़ सकता है। इस तरह की मस्तिष्क रेखा का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की मेमोरी और लॉजिकल पावर काफी स्ट्रांग भी रहने वाली है। अगर हम इनकी जीवन रेखा की बात करें तो आप देख पाएंगे जीवन रेखा यहाँ पर काफी अच्छी लंबाई में नजर आ रही है, जिसकी वजह से इनकी जो एज है वो लंबी रहने वाली है। यहाँ से शुरू होने वाली यह जीवन रेखा लगभग इस एरिया तक जो 75 के अराउंड एज को इंडिकेट करती है। यहाँ पर आप देख पाएंगे इस एरिया में चलकर आपको एक फिश नुमा आकृति बनती हुई नजर आएगी। यह जो साइन है जो केतु पर्वत के ऊपर इस तरह से जीवन रेखा से एक ब्रांच निकलने की वजह से बन रहा है, इसको केतु पर्वत के ऊपर बनने वाला फिश का सिंबल कहा जाता है। और यहाँ पर इस तरह का चिन्ह बनना जीवन में लंबी दूरी की यात्राओं को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में विदेश यात्राएं अधिक रहती हैं। साथ ही साथ ऐसा व्यक्ति अपने ही कंट्री में भी लंबी दूरी की यात्राएं कर पाने में सक्षम होता है। इस तरह का चिन्ह होने से जीवन में कई बार अचानक धन लाभ भी होते हैं। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस या इनहेरिटेंस जैसी जगहों से धन की प्राप्ति होने के योग भी बनते हैं। अगर हम इनके शुक्र पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे शुक्र पर्वत का जो एरिया है काफी उभरा हुआ है। इस माउंट का उभरा हुआ होना जीवन में लग्जरीज को इंडिकेट करता है। इस तरह का शुक्र पर्वत यानी वीनस माउंट होना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं जरूर मिलती हैं। ऐसा व्यक्ति हर तरह के कंफर्ट्स को एंजॉय कर पाता है। लेकिन इस माउंट के ऊपर काफी सारी रेखाओं का होना और उन रेखाओं का कटना अच्छा चिन्ह नहीं होता। आप देख सकते हैं ऐसी रेखाएं आपको इनकी हथेली में इस माउंट पे नजर आएंगी और इस तरह से यह कटती हुई भी नजर आएंगी। ऐसा साइन वीनस माउंट के ऊपर बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को परिवार से रिलेटेड दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। मैरिड लाइफ में भी इंस्टेबिलिटी और रिलेशनशिप्स में भी ऐसे व्यक्ति को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर हम देखें यहाँ पर इनके चंद्र पर्वत को, तो आप देख पाएंगे चंद्र पर्वत का जो एरिया है यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ और यहाँ पर काफी सारी आड़ी रेखाएं भी इनके मून माउंट के ऊपर आपको नजर आएंगी। इस तरह की लंबी रेखाओं का होना लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल को इंडिकेट करता है और ऐसी छोटी-छोटी रेखाएं अगर चंद्र पर्वत पर मौजूद हो तो व्यक्ति को अपने जीवन में काफी सारे ट्रैवल करने पड़ते हैं। शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवल भी ऐसे व्यक्ति के जीवन में अधिक देखने को मिलते हैं। चंद्र पर्वत के ऊपर ज्यादा रेखाओं का होना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। इस तरह की रेखाएं यहाँ पर होने से नेटिव को एंग्जाइटी यानी बेचैनी जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। थोड़ा तनाव भी ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में फेस करना पड़ता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।